दोस्तों नमस्कार, तो स्वागत है आप सभी का अपने इस YouTube channel Brijesh kumar Edutech पर। तो साथ ही इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूं कि जो AKTU का फ़र्स्ट, सेकंड, थर्ड और फ़ोर्थ ईयर का एग्जाम कब होगा, ठीक है, जो कि ऑफिशियल डेट आप सभी को बताऊंगा, AKTU की तरफ से डाटा निकाला गया है। और साथ ही साथ आप सभी का सीओपी का एग्जाम कब होगा ये भी मैं आपको आगे बताने वाला हूँ, ठीक है। और नेक्स्ट चीज़ क्या है कि यहाँ पर चैलेंज इवैल्यूएशन को लेकर काफ़ी सारे छात्रों का कमेंट लगातार बना हुआ है कि हमारा सर रिजल्ट कब आएगा, तो भी मैं आपको आगे वीडियो में बताऊँगा। साथ ही साथ काफ़ी सारे छात्रों को लेकर के ये काफ़ी परेशानी है कि जो है फीस हमारा रिफंड नहीं हो रहा है, कब होगा, कितना होगा, वो भी मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। चैलेंज इवैल्यूएशन की लास्ट डेट एक्सटेंड होगी, आगे बढ़ेगी, ओपन होगी कि नहीं होगी, क्या कुछ होगी, सब कुछ आपको आगे बताऊंगा, ठीक है। तो सारी चीज़ें आपको डिस्कस करने वाला हूँ यहाँ पर इस वीडियो में। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है सभी AKTU स्टूडेंट्स के लिए, तो वीडियो को आप सभी लोग अंत तक देखिएगा। बाकी ये चैनल पर अगर आप नए हैं तो, तो, तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि AKTU के रिगार्डिंग हर एक इंपॉर्टेंट अपडेट तुरंत आप सभी को इस चैनल से मिलती रहती है, ठीक है। कोई भी डाउट हो, कोई भी कन्फ्यूजन इसके अलावा रह जाए तो आप सीधे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, ठीक है। अभी हम आगे बढ़ते हैं, एक चीज़ को यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे बात कर लेते हैं कि जो first, second, third, fourth year का एग्जाम है, किसी भी सेमेस्टर का, सब सेमेस्टर की हम यहाँ पे बात करेंगे, वो कब हमारा होने वाला है। देखिए सबसे पहले हम यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन दिखा देता हूँ जो कि AKTU की तरफ से यहाँ पे निकाला गया था। थोड़ा सा पुराना नोटिफिकेशन है जो कि मैं आप सभी को पहले भी वीडियो के माध्यम से सूचित कर दिया था, लेकिन काफ़ी सारे छात्रों का लगातार यहाँ पे क्वेश्चन बना हुआ कि सर हमारा एग्जाम कब होगा, इसलिए आप सभी को फिर से यहाँ पे सूचित करना पड़ रहा है। End semester theory examination, end semester practical examination, ठीक है, सब कुछ दोनों चीज़ें हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। आप ये देख सकते हैं यहाँ पर अपना ये वाला पूरा कॉलम रहने वाला है, ठीक है, यहाँ पर इतना सा रहने वाला। तो हम सब कुछ यहाँ पर डिस्कस करेंगे एक एक करके। देखिए सबसे पहले हम यहाँ पर इस वाले की अगर हम बात करें तो इसमें साफ साफ यहाँ पर बताया गया है कि जनवरी फिफ्थ से जनवरी थर्टी फर्स्ट तक एग्जाम होने वाले हैं। किनके? For all fifth semester, seventh semester, ninth semester और साथ ही साथ थर्ड सेमेस्टर के उन साथ भी स्टूडेंट्स का एग्जाम होगा जो कि B tech, B pharma, M B A, M C A को छोड़ करके, ठीक है। थर्ड सेमेस्टर में जितने भी छात्र B tech, B pharma, M B A, M C A छोड़ करके बचते हैं उन सभी का एग्जाम होगा पाँच जनवरी से लेकर के इकतीस जनवरी तक, और साथ ही साथ fifth semester, seventh semester, ninth semester उन सबका होगा। अभी नीचे वाले कॉलम में क्या दिया गया है वहाँ पर आप समझ लीजिए कि यहाँ पर बताया गया है साफ साफ कि फरवरी पच्चीस से लेकर के मार्च बीस तक आप सभी का एग्जाम होगा। किनका किनका? फ़र्स्ट सेमेस्टर का और साथ ही साथ थर्ड सेमेस्टर का। किन छात्रों का? B tech, B pharma, M B A, M C A, ठीक है। तो ये आपका क्लियर हो गया थियरी एग्जाम को, थियरी एग्जामिनेशन को लेकर के। अभी हम यहाँ पे बात कर लेते हैं प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन, ठीक है। प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन में साफ साफ बताया गया है कि फरवरी एक, एक तारीख से लेकर के दो हज़ार चौबीस में और फरवरी सात तारीख तक होगा, ठीक है। किनका किनका? थर्ड सेमेस्टर के B tech, B pharma, M B A, M C A को यहाँ पे छोड़ दो, उसके बाद में जो बचे हुए होंगे उन सभी का हो जाएगा, और साथ ही साथ फिफ्थ और सेवन्थ और नाइन्थ सेमेस्टर का होगा, ठीक है। अभी नीचे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इक्कीस तारीख से लेकर के छब्बीस मार्च तक डेट, डेट दी गई है। तो इन सभी का जो एग्जाम होगा वो होगा फर्स्ट सेमेस्टर वालों का, और जो थर्ड सेमेस्टर के बचे हुए वहाँ पे B tech, B pharma, M B M B, M C A उन सभी का हो जाएगा, ठीक है। तो ये आप सभी का एग्जाम डेट है। I hope अभी आप सभी का एग्जाम को लेकर के यहाँ पे डाउट क्लियर हो गया होगा। अब बात बचती है सी ओ पी एग्जाम की। सी ओ पी एग्जाम को लेकर काफ़ी सारे छात्र यहाँ पे परेशान रहते हैं। देखिए आप जिस भी सेमेस्टर में हैं तो देखिए अगर आपका मतलब जो बैक लगी रहती है वो वो प्रीवियस सेमेस्टर की रहती है, ठीक है। तो जब भी जो यहाँ पे डेट दी गई है उस सेमेस्टर के एग्ज़ाम होने की, उसी टाइम पे आप सभी को एग्ज़ाम देना होगा, ठीक है। जैसे वहाँ पर आप जो अप्लाई करेंगे फॉर्म में, एग्ज़ाम फॉर्म में अप्लाई करेंगे तो वहाँ पर सीधे सीधे आपको डेट दी गई होगी आपके एडमिट कार्ड पर कि हाँ इस दिन आप सभी का एग्ज़ाम होना है, ठीक है। तो वो आप चीज़ चेक कर लीजिएगा, फॉर्म भी जो है अप्लाई कर दीजिएगा। जैसे एग्जाम यहाँ पे स्टार्ट होंगे उन्हीं के साथ साथ में सीओपी के एग्जाम होते रहेंगे, ठीक है। अभी अब नेक्स्ट चीज़ हम यहाँ पे बात कर लेते हैं अपना challenge evaluation result किस दिन आएगा और साथ ही साथ फीस रिफंड होगा कि नहीं होगा, होगा कब होगा, कितनी होगी और challenge evaluation की लास्ट डेट जो है वो बढ़ेगी या फिर नहीं बढ़ेगी। तो चलिए इसके बारे में मैं आपको सही को बता देता हूँ। रिजल्ट को लेकर के देखिए, सबसे पहले challenge evaluation result को जानने से पहले आप ये जान लीजिए कि हमारा रिजल्ट आता कितने दिन में है। तो मैं आपको बता दूँ कि सभी का रिजल्ट पचहत्तर दिनों में आ जाता है। मतलब जब आप अप्लाई करते हो तो उसके लास्ट दिन के पचहत्तर दिन बाद आप सभी का यहाँ पर रिजल्ट आता है। अब ये जो नोटिफिकेशन निकाला गया था सोलह सितंबर को आया था और विषम सेमेस्टर छात्र छात्राओं के चैलेंज मूल्यांकन को लेकर के यहाँ पे था। तो जो लास्ट डेट दी गई थी अट्ठारह अट्ठारह सितंबर दो हज़ार तेईस से लेकर के तीस सितंबर दो हज़ार तीस दी गई थी। अब यहाँ पे लास्ट डेट क्या थी, तीस सितंबर थी। तो इसलिए आप सभी का जो रिजल्ट है challenge evaluation result जो जिन लोगों ने तीस सितंबर तक अप्लाई किया था उन सभी का दस से लेकर के बीस के बीस दिसंबर के बीच में जो है यहाँ पे रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। ज़्यादा परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है, सभी का रिजल्ट यहाँ पे जारी कर दिया जाएगा। कुछ ही छात्र बचे हुए हैं, कुछ छात्रों का ऑलरेडी रिजल्ट आ चुका है, कुछ छात्रों का नहीं आया है, तो भाई आप सभी का आ जाएगा दस से बीस दिनों में, ठीक है। अब दूसरी बात क्या फंस रही है कि जो है फीस को लेकर, देखिए फीस के बारे में यहाँ पर साफ साफ AKTU की तरफ से बताया गया है, इसको आप ध्यान से देखेंगे समझ जाएंगे। यदि औसत और मूल्य प्राप्तांकों में बीस प्रतिशत से अधिक का अंतर होता है, ठीक है, तब परीक्षार्थी जमा द्वारा जमा किए गए शुल्क पच्चीस सौ रुपये में से एक हज़ार रुपये धनराशि कटौती करते हुए शेष पंद्रह सौ रुपये परीक्षार्थी को वापस किया जाएगा। समझ गए आप? मतलब यहाँ पे साफ साफ AKTU की तरफ से बताया जा रहा है कि जब आप अप्लाई करेंगे challenge evaluation के लिए, उसके बाद में अगर बीस परसेंट का वहाँ पे जो है डिफरेंस बनता है, वहाँ पे कुछ मतलब कि नंबर में ऊपर नीचे बीस परसेंट का होता है, ऊपर बढ़ते हैं नंबर, तो आप सभी को एक हज़ार रुपये फिर भी काटा जाएगा और पंद्रह सौ रुपये यहाँ पर जो है साफ साफ बताया गया वापस कर दिया जाएगा। कहाँ पर? बैंक अकाउंट में, जिस बैंक अकाउंट के द्वारा आप सभी ने इनको पेमेंट किया था अप्लाई करने के टाइम में, ठीक। ये चीज़ क्लियर हो गई। अभी सेकेंड थर्ड क्वेश्चन क्या बना हुआ है कि आ, हमारा जो है पेमेंट आ नहीं रहा। चलो ये चीज़ क्लियर हो गई। अब काफ़ी सारे स्टूडेंट्स का यहाँ पे प्रॉब्लम है कि जो है पेमेंट उनके अकाउंट में वापस नहीं आई है। देखिए पेमेंट जो है AKTU ऐसा नहीं करता है कि एक एक स्टूडेंट्स को ऐसे देता रहता है, ठीक है ना, वैसे नहीं होता है। आप सभी का जो है बल्क अमाउंट में पेमेंट किया जाता है, तो इसके लिए कम से कम तीन से चार महीने का टाइम लगता है। तीन से चार महीने के बाद में जब भी आप अप्लाई करेंगे, मतलब अब यूँ मानिए कि मैक्सिमम आपका छः महीने तक भी चला जाता है, लेकिन मिनिमम आप अगर मान के चलिए तो तीन से चार महीने का टाइम लगता है और उसके बाद सभी का जो है पेमेंट यहाँ पर रिलीज़ कर दिया जाता है, ठीक है। तो आप छः महीने का वेट कर लीजिए, अगर फिर भी नहीं होता तो आप AKTU को जो है ईमेल को द्वारा ईमेल को द्वारा आप उनको जो है इन्फॉर्म कर सकते हैं, कंप्लेन कर सकते हैं, ठीक है। तो ये भी I hope आपका सभी का जो क्लियर हो गया होगा। अब बात फंसती है कि सर हमारा जो है डेट एक्सटेंड होगी कि नहीं होगी। देखिए अभी जो आ, मैं ये अब और अभी तक मैं बात कर रहा था और सेमेस्टर वालों की, अब मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे इवन सेमेस्टर वालों की चैलेंज इवैल्यूएशन। देखिए उनका क्या है कि यहाँ पे अभी कुछ दिनों के लिए यहाँ पे डेट ओपन हुई थी जो है फॉर्म अप्लाई करने को लेकर, लेकिन कुछ सारे छात्र वहाँ पे फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाए हैं और डेट क्लोज भी हो गई है। देखिए पहले वहाँ पर डेट पाँच दिसंबर दी गई थी, जिसको एक्सटेंड करके दस दिसंबर किया गया था, बाद में वहाँ पर डेट अब बंद हो गई है। तो अभी ऐसे भी कयास लगाए जा रहे हैं कि डेट को जो है फिर से फॉर्म को फिर से ओपन किए जाएंगे और फिर से छात्र जो है फॉर्म भर पाएंगे। तो बस कुछ ही दिनों का इंतजार है, AKTU की तरफ से इस पर कोई ना कोई अपडेट आ सकती है, ठीक है। और बाकी जैसे ही कोई भी अपडेट आएगी तुरंत आप सभी को इस चैनल से अवगत कराया जाएगा। तो आप चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बाकी वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। कोई भी डाउट है, कोई भी कन्फ्यूजन है अभी भी तो आप सीधे हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।